देश में इस वक्त कोरोना की टेंशन हाई है लोग कोरोना की वज़ा से पूरी तरहां लॉक्टाउन हो चुके हैं घरों से बाहर निकलनी की मना ही है देश के 30 राज्यों को पूरी तरहां बंद कर दिया गया और कई राज्यों में कर्फ्यू लाग हुए इन सब के बीच एक राहत भरी खबर आई है देश में रिलाइन्स क्रूप ने पहला कोरोना के लिए डिडिकेटिट अस्पताल तयार किया है इस अस्पताल में 100 स्पेशल बेट तयार किये गए हैं जिसमें कोरोना के मरीजों का इलाज होगा और उन्हें वो तमाम सुखसो वि पिडित मरीजों के लिए खाना और उनके लिए फ्री में फ्यूल उपलब्ध कर आने का ऐलान किया है। कि Reliance Foundation इसका पूरा खर्चा उठाएगा इसमें एक negative pressure room भी बनाया गया है जो कि cross continuation को रोकने और Corona virus से हुए संक्रमन को नियंतुरत करने में लोगों की मदद करेगा, डॉक्टरों की मदद करेगा Reliance के मताबिक इस hospital में जो 100 बेड तयार किये गए हैं उन सभी बेड पर जरूरी बुनियादी धाचे और इसके अलवा जो medical उपकरण हैं जैसे कि ventilator, pacemaker, dialysis machine और जो रोग्यों की निगरानी करने के लिए जरूरी सामान हैं उन सभी सामानों से लाज किया गया है Reliance का दावा है कि मुंबई में world class facilities वाला ये hospital होगा इसके साथ साथ कोरोना के प्रभाव की रोग्थाम के लिए Reliance Industries ने मास्क उत्पादन ख्शमता को भी बढ़ाने का फैसला किया है और इसे बढ़ा कर एक लाख मास्क प्रतिन करने का फैसला किया गया इसके अलावा COVID-19 के मरीजों को ले जाने वाले वाहनों को मुफ्क में फ्योल देने का भी ऐलान हुआ है Reliance Industries CSR policy की तहट ये सभी कदम उठा रही है इससे पहले Reliance ने अपने सभी कर्मचारियों को work from home का आदेश दिया था और हमने कुछ दिनों पहले मुकेश अमबानी को प्रधानमंत्री मोदी की अपील पर कोरोना वीरों के लिए या उनकी होसला अबजाही के लिए घंटी बजाते हुए भी देखा था Reliance Industries की इन पहल से साफ है कि देश में कोरोना की रोक थाम के लिए वो बढ़ चोड़ कर हिस्सा ले रही है झाल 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 झाल